So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम BHEL और NHPC को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर अगर देखें तो इनके साथ साथ हम एक डिविडेंड शेयर को भी देखेंगे और BHEL की डिविडेंड हिस्ट्री को देखकर यहाँ पर बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि BHEL में भी डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो सकता है। तो काफ़ी कुछ बातें इस वीडियो में हम करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो गाइस, बिल्कुल यहाँ पर आप देख सकते हो BHEL में अच्छे रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर स्टॉक में सेवेंटी फाइव पॉइंट एटी रुपीज़ तक की एक अच्छी बढ़त देखने को मिलती है। वही अगर देखो रिटर्न्स की अगर बात कर लूँ तो वन पॉइंट फिफ्टी फाइव रुपीज़ के अराउंड शेयर ईजी तरीके से ऊपर की ओर जाता हुआ हमें दिखा है। 2.09% के बेसिस पे हमें रिटर्न्स मिले हैं। वही अगर देखें पिछले पाँच दिनों में स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा अपसाइड डाउन मोमेंटम्स रहे हैं। कभी स्टॉक नीचे आया फिर ऊपर गया था, तो ये मोमेंटम्स के चलते आप देख सकते हो कोस्ट टू कोस्ट स्टॉक अब ट्रेड कर रहा है और यहाँ पर एक रेंज में स्टॉक फंसा हुआ है और जैसे ही ब्रेकआउट मिलता है ये शेयर बिल्कुल ऊपर की ओर जा सकता है और तगड़े रिटर्न हमें इसमें मिलने वाले हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। वही अगर देखें तो वन मंथ में स्टॉक में जो रिटर्न्स हमें मिले हैं वो शानदार है। सेवन रुपीज़ तक इस शेयर में ग्रोथ देखने को मिलती है। वही अगर आप देखते हो तो टेन पॉइंट सेवनटीन परसेंट के बेसिस पे ये शेयर बढ़ा है और ऐसी ही ग्रोथ हमें आगे भी देखने को मिल सकती है क्योंकि स्टॉक में बिल्कुल हमें मिल चुका है एक तगड़ा ब्रेकआउट और इसी के साथ ये शेयर ऊपर की ओर जाने वाला है। सिक्स मंथ में और भी अच्छे रिटर्न्स है। यहाँ पर अगर आप देखते हो तो सिक्सटीन पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड शेयर बढ़ चुका है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी पॉजिटिव हैं। यहाँ पर अगर देखें तो हंड्रेड परसेंट जो आंकड़े हैं वो बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आते हैं। इनमें अगर देखें तो यहाँ पर सिक्सटी सेवन परसेंट लोग बाय करने के लिए और थर्टी थ्री परसेंट लोग होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि डिविडेंड क्या हमें मिलेगा, तो यहाँ पे आप देखोगे 2018 2019 यहाँ पर ये दो सालों में फरवरी के महीने में डिविडेंड मिला है। फिर उसके बाद कोविड आ गया था तो डिविडेंड नहीं दे पाई कंपनी, बट सितंबर 2022 में डिविडेंड दिया। अभी अगर देखें 2023 में ये अपना फिर से जो पहले जिस तरीके से डिविडेंड देता था वैसा ही डिविडेंड अब देना स्टार्ट कर सकता है। तो गाइस फरवरी तो निकल गया है, बट मार्च के महीने में हाईली चांसेस है कि डिविडेंड का अनाउंसमेंट हो जाए क्योंकि कंपनी इस बार प्रॉफिटेबल रही है। लेवल्स शानदार है, कल के लिए पॉजिटिव रह सकते हो, ब्रेकआउट हमें मिल सकता है और जो टारगेट है वो एटी रुपीज़ के अराउंड भी जा सकता है।
लेवल्स की बात कर ले तो यहाँ पर आप देखो तो शेयर में ऊपर के लेवल से एटी रुपीज़ के लेवल से एक तगड़ा रिजेक्शन देखने को मिला था। वन आवर के टाइम फ्रेम पर हम डिस्कस कर रहे हैं और वही नीचे की ओर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और ऊपर से एक रिजेक्शन। तो इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक में यहाँ पर आप देखोगे तो बिल्कुल ब्रेकआउट के नियर है, रिजेक्शन रेड लाइन के नियर है और ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक तगड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है। अस्सी रुपये के अराउंड तक के जो टारगेट्स हैं ये शेयर इजी तरीके से अचीव करा कर दे सकता है। वही आप देखो फोर आवर के टाइम फ्रेम पर भी बड़े लेवल पे स्टॉक में एक falling wedge type pattern create हो रहा है। इसी के बेसिस पे अगर आप देखते हो तो शेयर में एक ब्रेकआउट भी मिला है और इसी ब्रेकआउट के साथ अगर देखा जाएगा तो स्टॉक आने वाले टाइम में 90 प्लस भी ये जा सकता है, क्योंकि नब्बे रुपये से भी ज़्यादा के रिटर्न से दे चुका था और वहीं से गिरना स्टार्ट हुआ था। अब ये बिल्कुल वहाँ पर जाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि डे वन टाइम फ्रेम पर अगर आप देखते हो तो आपको एक पैटर्न देखने को मिलेगा। गाइस हालांकि यहाँ पर भी एक पॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न देखने को मिलता है और कल ब्रेकआउट इसमें मिल रहा है। वही बड़े टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो डे वन टाइम फ्रेम पर पॉलन फ्लैग टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट मिल चुका है। सस्टेन करके ये शेयर ऊपर जा रहा है तो नब्बे रुपये तक का जो लेवल है वो ईजी तरीके से ये शेयर अचीव करा कर देगा ही देगा। अब बात कर लेते हैं NHPC limited की। सो गाइस NHPC limited में अगर हम देखें तो शेयर यहाँ पर forty point zero five rupees के अराउंड क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। वही अगर बात करें तो स्टॉक में ज़ीरो पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड तक की गिरावट भी नज़र आती है ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट के बेसिस पे। वही यहाँ पर लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक में एक अच्छे बढ़त देखने को मिली। यहाँ पर जो लेवल्स हमने पहले डिस्कस किए थे उन लेवल्स के हिसाब से, और उसके बाद स्टॉक में तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ गई। मार्केट भी वीक था जिसकी वजह से यहाँ पर NHPC में गिरावट आई और कंटिन्यू शेयर गिरना स्टार्ट हो गया। बट यही अगर आप देखो तो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न आप इसे कंसिडर कर सकते हो। अगर ब्रेकआउट मिलता है तो शेयर अच्छे रिटर्न दे सकता है। Zero point eighty five rupees तक गिरा है वन मंथ में, हालांकि एक बढ़त हमें देखने को मिलती है। बढ़त के साथ साथ शेयर में इस रेंज पर एक सपोर्ट भी हमें देखने को मिलता है जहां से शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। अब बात कर लेते हैं डे वन टाइम फ्रेम पर अगर देखोगे तो 92 लाख के अराउंड की डिलीवरीज इस शेयर में उठाई गई है और यस्टरडे में भी 92 लाख के अराउंड की डिलीवरीज उठाई गई थी। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अगर हम देखें तो इसमें हमें 80% जो लोग हैं वो यहाँ पर बिल्कुल बाय करने के लिए कह रहे हैं, 20% जो लोग हैं वो यहाँ पर सेल करने के लिए कह रहे हैं। बिल्कुल गाइस 80% लोग यहाँ पर पॉजिटिव हैं।
और लेवल्स की बात कर लें तो पहले हमने इस रेंज को डिस्कस किया था और एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि अगर ब्रेकआउट मिलता है शेयर शानदार रिटर्न देगा। तो यहाँ पर इसने एक छोटा सा सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न क्रिएट किया, इसमें भी हमें शानदार ब्रेकआउट मिला और एक ही दिन में अगर देख सकते हो आप ये 41 से लेके सीधा 42, 43 रुपीज़ तक के हाई इसने लगाए। बट यहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आई, उसके बाद शेयर नीचे की ओर आता गया। बट कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये शेयर इस रेंज पे सपोर्ट ले रहा है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो ये सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ से ऊपर की ओर जा सकता है। जैसे मैंने आगे भी आपको बताया कि एक ब्रेकआउट का वेट करो, शानदार रिटर्न हमें मिल सकते हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। वही चीज़ अगर आप डे वन टाइम फ्रेम पर देखते हो तो बिल्कुल एक falling wedge type pattern create हुआ था और शेयर ऊपर गया, फिर यहाँ पर इस एक रेंज क्रिएट कर रहा है, एक रेंज ही यहाँ पर बनती है और इस रेंज के बेसिस पे अगर आप देखते हो तो अब बस आपको वेट करना है एक ब्रेकआउट का। यहाँ से ये शेयर ऊपर की ओर जा सकता है और जो फोर्टी फोर रुपीज़ तक के टारगेट्स हैं वो भी अचीव हो गए, क्योंकि फोर्टी फोर रुपीज़ के लेवल से ये पहले भी डाउन आया है। और यहाँ पर बनता है एक बड़ा पैटर्न। जैसे मैं यहाँ पर ट्रेड लाइन बनाऊँ और यहाँ पर ट्रेड लाइन बनाऊँ तो एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बनता है। बट गाइस यहाँ पर आप देखो तो शेयर में कहीं ना कहीं पहले एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना था, ब्रेकआउट मिला, स्टॉक ऊपर गया, फिर फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना, ब्रेकआउट बना, ऊपर गया। और यही से शेयर में अगर देखें तो 46 से लेके 47 तक के भी लेवल अचीव हो सकते हैं। बात करेंगे एक डिविडेंड शेयर के, स्काईफ्लर इंडिया लिमिटेड। यहाँ पर अगर देखें ऑटो एंसिलरीज बेयरिंग का काम करती है कंपनी। 2749 रुपीज़ के अराउंड तक इस शेयर ने क्लोजिंग दी है। वही अगर देखें twenty four rupees पर इक्विटी शेयर आपको मिलने वाले हैं हर शेयर पे। फाइनल डिविडेंड कंपनी की ओर से दिया जा रहा है। इसकी जो एक्स डिविडेंड डेट है वो है यहाँ पर 11 अप्रैल 2023। तो गाइस 11 अप्रैल 2023 से पहले बाय करोगे तो बिल्कुल डिविडेंड का बेनिफिट आपको होने वाला है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ज्वाइन कर लेना। Thank you.